लेकिन सब आपने नी बातों सुनिये आरे तुम चलो उसे ही, उमें जरूरी बात बताने में को निहारिका, निहारिका निहारिका, यू निहारिका कैसा का है अच्छा, अच्छा, इसका मतलब तुम दोने एक दुश्री को जानते हो अरे नई ने कनिश ये तो मेरा दोस्त है तुम क्या कहती हो एक दोस्त हूँ मैं कहती है क्या बोल भी हो तुम एक गहर आत्मी के सामने अपने पती को दोस्त बोल भी हो लेकिन क्यों नई ने कनिश जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है और मैं तुमसे बहुत टाइम से न कोशिश कर रही थी, ये बात बताने की, कि मैं शादी शुदा हूँ, और अच्छा है हुआ, कि आज तुम्हें पता चलिया, मैं बताती तुम्हें पूरी सच्छा ही क्या थी, इससे मेरी शादी हुई थी, जबरदस्ती, मेरे घरवालों न अपने काम के लिए बोलता रहता था, और मैं इससे कभी भी प्यार नहीं करती थी, बस मजबूरी थी, जो इससे मेरी शादी हुई, मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ, और मैं तुम्हार साथ रहना चाहती हूँ, इसके साथ नहीं, बंद करो तुम अपनी बख्वास, यह एक delivery boy है, इसलिए तुम इसके साथ नहीं रहना चाहती, और मेरे पस पैसा वैसा सब कुछ है, तो इसलिए तुम मेरे साथ रहरी हो, अगर मानो कल को मेरे पास यह पैसा बगारा कुछ ही रहा, तो तुम तुम मुझे भी छोड़ दोगी, किसी ऐसे के लिए जिसके पास म इंसान से नहीं, और मुझे माफ कर देना, अगर मुझे पता होता कि यह लड़की शादी शुद है, तुम इसका कोई रिष्टा नहीं बनाता, प्लीस मुझे मुझे माफ कर देना, नहीं ने कनिश, देखो तुम गला समझ लो, मैं सिर्फ तुम से ही प्यार करती हूँ, मैं समान उठा, और निकल मेरे घर से, लेकिन कनिश, अगर तुम मुझे यहां से निकाल दोगे, तो मैं रहूंगी कहां पर, कहीं भी जाओ, मुझे उससे मतलन भी है, और तुम्हार तो घर है न, वहां जाओ, मेरे घर से निकलो, मुकेश, प्लीस मुझे मुझे माफ कर दो, त कितना ड्रामा करोगी, तुम कितनी सभाई से जुट बोल लगी हो, तुम मुझे कहती थी, तुम अपनी दोस्तों से मिलने जारी हो, यह तुम्हारा दोस्त, और तुम यह काम कर रही हो, मैं सोच भी ही सकता था, कि तुम मुझे इतना बड़ा धूखा दोगी, मैं अगर तुम मुझे बता देती न, मैं और महनत करता, लेकिन तुम्हारी जरूरते, मैं जरूर पुरी करता, तुम्हारी यह सब करने ही क्या सदोर्ट पड़गी थी, बस, चारो मैं, और अपनी घर्दी शकल लेकर दोबाला मेरे पास मताना, और तुम, खड़ी-खड़ी द झाल